अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके जबकि शबों को पोस्मार्टम के लिए भेज दिया गया है S.P. मुरेना का कहना है कि मुरेना में दस लोगों की मौत के मामले में साथ लोगों के खिलाफ F.I.R. दर्स की गई है एक आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है एक पुलिस कर्मी निलंबित है पुलिस के अनुसार दो मृतक जिला मुख्याले से लगभग 25 से 30 किलोमीटर दूर इस्थिद सुमोली पुलिस इस्टेशन के अंतरगत छेरा मानपुरा गाउं के रहने वाले थे गम भी रूप से कम से कम 10 ग्रामिनों को अस्पताल में भरती कराया गया है पुलिस मानिरिक्षक मनोश शर्मा ने कहा हम ये पैचानने की कोशिश कर रही है कि उन्होंने शराब कहां से खरीदी है ग्रामिनों ने एक सम्हू में शराब का सेवन किया बिमार हुई लोगों को मुरेना और ग्वालेर के अस्पतालों में भरती कराया गया है शवों को पोस्मार्टम के लिए भीजा जाएगा पोस्मार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत का कारण को इस्थापित किया जा सकता है सुमोली पुलिस थाना प्रभारी रवी गुरजर ने कहा कि अब तक मिली जानकारी के अनुसार पिडित लोग एक पार्टी में भाग ले रहे थे जहां वे इस्थान ये स्तर पर निर्मित शराप का सेवन कर रहे थे कुछ किरामिडों ने कहा कि शराप कुछ रसायनों के साथ बनाए गई थी इसकी जान चल रही है झाल कि अनुसार कि बच्चचा कि ऑल यह यह रह